गाइज आज की इस वीडियो में हम लोग bihar deled entrance exam के लिए इंग्लिश के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कंजक्शन करने वाले हैं। और दोस्तों इस टॉपिक से आपके एग्जाम में पिछले साल हर शिफ्ट में दो क्वेश्चन पूछे गए थे। अगर आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर वाली बुक है आप देख लीजिएगा, ठीक ना। देखिए इस वीडियो में दोस्तों हम समझेंगे कंजक्शन क्या होते हैं, कंजक्शन के कुल कितने टाइप्स होते हैं और कौन से टाइप से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक ना। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीटली वॉच करते हो, अगर आप ध्यान से समझते हो दोस्तों, दो नंबर आपके कंफर्म है कंजक्शन टॉपिक से, ठीक ना। और जो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के मोस्टली जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना, ये दोस्तों कंजक्शन टॉपिक से ही रिलेटेड होते हैं, तो आपको काफी ज्यादा हेल्प करेगा conjunction topic subject verb agreement समझने में, ठीक है ना। जब मैं आपको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पढ़ाऊंगा तो आपको पता चलेगा कि कंजक्शन टॉपिक का क्या इंपॉर्टेंस है, क्या महत्व है, ठीक है ना। इसलिए प्लीज इसको आप लोग ध्यान से समझिएगा कंजक्शन टॉपिक को। अगर हम सिंपल वर्ड्स में समझे, सिंपल शब्दों में समझे, तो कंजक्शन को दोस्तों हम कनेक्टिंग वर्ड्स कहते हैं। अब कनेक्टिंग वर्ड्स से क्या पता चलता है, जो दो वर्ड्स या फिर हो सकता है दो नॉन को, दो फ्रेज को, दो क्लॉज को या दो सेंटेंस को जोड़ने का कार्य करे, या दो से अधिक को भी जोड़ सकता है, इसे ही हम कनेक्टिंग वर्ड्स कहते हैं और इसे ही दोस्तों कंजक्शन कहा जाता है, ठीक है ना। अब कौन कनेक्टिंग वर्ड्स कौन कौन से होते हैं, तो जैसे यहाँ पर देख सकते हो एंड हो गया, यहाँ पर भी एंड हो गया, यहाँ पर डेट हो गया, तो ये सारे कंजक्शन होते हैं जिसे हम कनेक्टिंग वर्ड्स भी कहते हैं। अब ये क्या कार्य करता है, तो आप लोग यहाँ पर पढ़िएगा। कंजक्शन वह शब्द या शब्द समूह है जो दो या दो से अधिक वर्ड्स, फ्रेज, क्लॉज या सेंटेंस को जोड़ता है या जोड़ने का कार्य करता है। जैसे यहां पर आप लोग देख सकते हैं दो नॉन या फिर इन्हें दो शब्द कह सकते हो, दो वर्ड्स को यहां पर जोड़ने का कार्य किया है एंड, तो एंड क्या है हमारा कंजक्शन है, ये हमारा कनेक्टिंग वर्ड्स है। इसी तरीके से दो फ्रेज को जोड़ा है यहाँ पर, यहाँ पर दो क्लॉज को जोड़ा है, उपवाक्यों को जोड़ा है, ठीक ना। यहाँ पर आप लोग पढ़ सकते हो। अब हम आते हैं दोस्तों कि कंजक्शन, मतलब थोड़ा सा और कंजक्शन हम देख लेते हैं कि कंजक्शन कौन कौन से होते हैं, उसके बाद हम इसके टाइप्स पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप सारे कंजक्शन देख सकते हो। अब कुछ कंजक्शन जो है ना वो आपको लगेगा कि यार ये तो प्रीपोजिशन है, तो इसके यूज के हिसाब से आपको पता चलेगा कि कहाँ पर कंजक्शन है, कहाँ पर प्रीपोजिशन है। और कई बार जो है ना आपको, जैसे आपको पता है, देखिए डेट आपको पता है दोस्तों, डेट डेमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव भी होता है और ये प्रोनाउन भी होता है, लेकिन यूज के हिसाब से पता चलेगा आपको। जहां पर दो, जहां पर दो क्लॉज या सेंटेंस को जोड़ने का कार्य कर रहा है तो समझ लीजिए कि वहां पर कनेक्टिंग वर्ड्स मतलब कंजक्शन है। और जहां पर मतलब डेमोस्ट्रेटिव, जैसे किसी नॉन से पहले यूज हुआ है डेट, तो समझ लीजिए कि वो डेमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, उसके बारे मतलब कि उसको संकेतित कर रहा है, उसके बारे में कुछ बता रहा है। जैसे दिस कार इज माइन, मतलब यह मेरा कार है, ठीक है ना। Sorry, this car is mine का मतलब यहां पर है यह कार मेरी है। अब डैट कार इज माइन का मतलब वह कार मेरी है, ठीक ना। ये मैं आपको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में बताऊंगा। देखिए ये सारे आप लोग देख सकते हो। अब चलिए हम इसके टाइप्स पढ़ते हैं। ये सारा कंजक्शन है, ठीक है ना।
अब देखिए ये कुल कितने टाइप्स के होते हैं, तो देखिए दोस्तों एक होता है कोऑर्डिनेट कंजक्शन, ठीक ना, और एक होता है सबऑर्डिनेट कंजक्शन। अब याद कीजिए सबऑर्डिनेट कंजक्शन के बारे में दोस्तों मैंने आपको ए, याद नहीं आ रहा मुझे, कंडीशनल सेंटेंसेस सेंटेंसेस वाली क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था, बताया था ना कि सबऑर्डिनेट क्लॉज जो होते, सॉरी सबऑर्डिनेट जो कंजक्शन होते हैं उससे अगर कोई उपवाक्य मतलब दो क्लॉज अगर कनेक्ट होता है तो समझ लीजिए कि वो वाला जो क्लॉज है जिससे पहले सबऑर्डिनेट कंजक्शन लगा है उसे हम सबऑर्डिनेट क्लॉज कहेंगे, ठीक ना। जो सबऑर्डिनेट कनेक्टिंग जो वर्ड्स है, जैसे यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको पहले सबऑर्डिनेट क्लॉज एक बार दिखाता हूँ तो इससे थोड़ा सा और आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए सबऑर्डिनेट कंजक्शन मैंने आपको बताया था ना, if, since, as soon as हो गया, अनटिल हो गया, अनलेस हो गया, उसके बाद एज लॉन्ग एज हो गया, वेन हो गया, when ever हो गया, ये सारे क्या हैं, ये सारे हम, हम हमारे जो है ना सबऑर्डिनेट कंजक्शन है, ठीक है ना। और अगर ये किसी उपवाक्य मतलब कि क्लॉज से पहले अगर लगता है तो समझ लीजिए कि वो जो क्लॉज है ना वो सबऑर्डिनेट क्लॉज बन जाएगा। I hope आप लोग दोस्तों समझे होंगे, ठीक है ना, सबऑर्डिनेट कंजक्शन किसे कहते हैं। अब चलिए हम स्टार्टिंग से समझते हैं। सबसे पहला है हमारा कोऑर्डिनेट कंजक्शन, ठीक है ना। ये क्या होते हैं देखिएगा, यहाँ पर एग्जाम्पल देखिए, he read the notes and return it to me. अब यहां पर दोस्तों एक चीज नोटिस कीजिएगा, देखिए सॉरी, देखिए रीड का सेकंड फॉर्म, देखिए ये पास्ट में है ना, इससे हमें पता चलता है कि ये पास्ट में सेंटेंस है। तो रीड का सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म पता है क्या होता है, रेड होता है, रेड रेड। अगर आपके पास जनरल इंग्लिश की बुक है तो उसमें आप लोग वर्ब फॉर्म चेक कीजिएगा, रेड होता है सेकंड फॉर्म भी और थर्ड फॉर्म भी। तो यहां पर देखिए एंड कंजक्शन का यूज हुआ है, ठीक ना। इसी तरीके से he came to meet me but I was not at home, यहां पर बट, उसके बाद यहां पर येट का यूज हुआ, फिर भी क्या अर्थ में होता है येट का यूज। तो ये सारे कंजक्शन कौन से हैं, ये हमारे कोऑर्डिनेट कंजक्शन है। इन वाक्यों में एंड, बट, येट नामक कंजक्शन द्वारा दो ऐसे वाक्यों मतलब उप नो सॉरी दो ऐसे क्लॉज को जोड़ा गया है जो स्वयं अपना अलग अलग अर्थ प्रकट कर सकते हैं। अब यदि इन वाक्यों को अलग अलग क्लॉज में बांटा जाए तो एक जो है ना प्रिंसिपल क्लॉज बनेगी और दूसरी कोऑर्डिनेट क्लॉज बनेगी, मतलब जिससे जो कनेक्ट है, जैसे ये जो आप देख रहे हो इससे कनेक्ट है तो ये कोऑर्डिनेट क्लॉज बनेगा, मतलब कोऑर्डिनेट कंजक्शन से जो कनेक्ट होते हैं क्लॉज उसको कोऑर्डिनेट क्लॉज कहते हैं, और जो सबऑर्डिनेट कंजक्शन कनेक्ट होते हैं उसे सबऑर्डिनेट क्लॉज कहते हैं। अब हम दोस्तों कोऑर्डिनेट कंजक्शन को डिटेल में पढ़ते हैं। देखिए कोऑर्डिनेट कंजक्शन दोस्तों चार प्रकार के होते हैं। पहला होता है क्यूमुलेटिव कंजक्शन। अब इसमें कौन कौन से कनेक्टिंग वर्ड्स आते हैं देख लेते हैं। एंड आ गया, ऑल्सो आ गया, बोथ एंड आ गया, एज वेल एज आ गया, नो आ गया, टू आ गया, नो लेस देन आ गया। ये सारे क्यूमुलेटिव कंजक्शन कहलाते हैं। अब इसका मतलब क्या होता है पढ़िएगा। इन कंजक्शन के द्वारा एक सेंटेंस को दूसरे सेंटेंस से या दो नॉन्स दो प्रोनाउन को या दो एडजेक्टिव इत्यादि को जोड़ा जाता है, ठीक है ना, यही इनका कार्य होता है। जैसे यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो दो एडजेक्टिव को जोड़ने का कार्य किया है, यहाँ पर दो नॉन को जोड़ने का कार्य किया है, ठीक है ना। I hope आप लोग समझे होंगे। उसके बाद दूसरा होता है अल्टरनेटिव कंजक्शंस, ठीक है ना, विकल्पक इस कहते हैं। अब देखिए इसका क्या काम है, आयदा और, इसमें आर जो है ना साइलेंट होता है, आयदा और, नायदा, नो, एल्स और अदरवाइज, ठीक है ना, ये सारे क्या है अल्टरनेटिव कंजक्शन। इन कंजक्शन के द्वारा दो दो ऐसे सेंटेंस, नॉन्स, प्रोनाउंस इत्यादि को जोड़ा जाता है जिनसे दो विकल्पों में से एक को चुनने का बोध होता है, ठीक है, दो में से एक को चुनने का बोध होता है। जैसे आप लोग एग्जाम्पल के रूप में यहाँ पर देख सकते हो, आयदा सिट क्वाइटली और go away, you must run fast else you will miss the train. अब यहाँ पर दोनों में से कोई एक, ठीक है ना। अब उसके बाद थर्ड आता है दोस्तों एडवर्सिटिव कंजक्शन, जिससे मतलब विरोध का पता चलता है, ठीक ना, थोड़ा सा जिसे विरोध दर्शक भी कहते हैं। अब देखिए इसका क्या मतलब होता है, but, yet, still, only, however, इसका मतलब होता है फिर भी। उसके बाद नवर्दलेस, इसका मतलब ही फिर भी होता है। वाइल मतलब होता है जबकि, मतलब विरोध, वेयर एज जहां तक इसमें विरोध का मतलब बोध होता है। जैसे कंजक्शन के द्वारा दो ऐसे वाक्यों अथवा नॉन प्रोनाउंस इत्यादि को जोड़ा जाता है जो एक दूसरे के विपरीत हो, मतलब एक दूसरे के विपरीत कहने का मतलब यह है कि जब दो सेंटेंस एक दूसरे का मतलब विरोध करे, मतलब दोनों में जो है ना एक जैसा मतलब सिमिली सिमिलैरिटी ना हो, दोनों में मतलब जो है ना आपको पता चलेगा जब आप पढ़ोगे एक जो है दूसरे के विपरीत हो। जैसे he is rich rich but he is not happy, मतलब अमीर भी है फिर भी, अमीर होने के बावजूद भी जो है वो मतलब खुश नहीं है। तो यहाँ पर विरोधवाचक जो है आप देख सकते हो एक कनेक्टिंग वर्ड्स लगा है बट, तो इससे पता चलता है कि ये एडवर्सिटिव कंजक्शन है। इस तरीके से और एग्जांपल आप लोग देख सकते हो। सेकंड वाला, he is industrial industrious still, फिर भी, इसका मतलब यहाँ पर फिर भी का अर्थ आता है, फिर भी he does not he does not get good marks, ठीक ना, वो बहुत ज्यादा मेहनती है फिर भी वह अच्छे नंबर नहीं लाता, यही है यहाँ पर इसका अर्थ। उसके बाद इलेटिव कंजक्शन का क्या मतलब होता है, इन कंजक्शन के द्वारा ऐसे वाक्यों को जोड़ा जाता है जिनमें से एक वाक्य दूसरे वाक्य का परिणाम हो। जैसे I was ill so I couldn't come, मैं मतलब मैं बीमार था इसलिए नहीं आ सका, तो यहाँ पर एक दूसरे का परिणाम के लिए हुआ है, तो सो जो है हमारा इलेटिव कंजक्शन हो गया। लेकिन आपके एग्जाम में जो है ना इसके टाइप नहीं पूछेंगे, मतलब इतना डीपली नहीं पूछेगा आपसे, जो है ना इसको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की तरीके से बना दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा कौन सा हेल्पिंग वर्ब लगेगा, है ना। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि कंजक्शन सीखना क्यों जरूरी है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सबऑर्डिनेट कंजक्शन, नीचे दिए गए वाक्यों को पढ़ें, आप लोग ध्यान से समझिएगा दोस्तों। मैं आपको पहले ये बता देता हूं कि सबऑर्डिनेट कंजक्शन आप लोग कैसे पहचान सकते हैं, और जब भी किसी क्लॉज में दोस्तों सबऑर्डिनेट कंजक्शन लगेगा तो वो हमारा क्या बनेगा, सबऑर्डिनेट क्लॉज बनेगा। तो सबऑर्डिनेट क्लॉज का दोस्तों टेंस क्या होता है, ये आपको मैंने जो है ना कंडीशनल सेंटेंसेस वाली क्लास में पढ़ाया था, ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि इससे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछते हैं। देखिए लिख लीजिएगा, जब भी सबऑर्डिनेट कंजक्शन किसी क्लॉज से पहले लगेगा तो वो तो हमारा सबऑर्डिनेट क्लॉज बन ही जाएगा, ठीक है ना। अब दोस्तों उस क्लॉज का जो टेंस होगा ना, ये प्रेजेंट में होगा या पास्ट में होगा या पास्ट परफेक्ट में होगा, कभी भी वो फ्यूचर में नहीं होगा। कभी भी उस क्लॉज में, सबऑर्डिनेट क्लॉज में फ्यूचर के हेल्पिंग वर्ब यूज नहीं होंगे, ध्यान रखिएगा, क्योंकि इससे क्वेश्चन आते हैं, इस कंडीशनल सेंटेंसेस बना के पूछ लिया जाता है। तो यहाँ पर आप लोग पढ़ लीजिएगा, देख लीजिए क्या कहा गया। इन सेंटेंस में if, since के, के जैसे कंजक्शन के द्वारा एक क्लॉज को दूसरे क्लॉज से जोड़ा गया है, जिसके बिना अपना अर्थ व्यक्त नहीं कर पाती, अर्थात वह उस पर पूरी तरह से आश्रित है। मतलब सबऑर्डिनेट क्लॉज को जो है ना आश्रित उपवाक्य भी कहा जाता है। यदि देख लीजिएगा इन सेंटेंस को क्लॉज में बांटा जाए तो एक प्रिंसिपल क्लॉज बनेगी और दूसरी सबऑर्डिनेट क्लॉज, मतलब जो सबऑर्डिनेट कंजक्शन से कनेक्ट है, ये सबऑर्डिनेट क्लॉज है और ये प्रिंसिपल क्लॉज है, मतलब इसे मुख्य वाक्य भी कहते हैं। तो हम सबऑर्डिनेट कंजक्शंस के टाइप पढ़ते हैं। एक होता है टाइम, जिससे हमें टाइम का पता चलता है, मतलब ऐसे कनेक्टिंग वर्ड्स जिससे टाइम का पता चलता है, वो सबऑर्डिनेट, सॉरी, वो सबऑर्डिनेट कंजक्शन टाइम के अंतर्गत आ जाता है। जैसे वेन हो गया, when ever हो गया, टिल हो गया, अनटिल हो गया, बिफोर हो गया, सिंस हो गया, वाइल हो गया, as soon as, as long as हो गया, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए when I saw him, ये क्या है, हमारा पास्ट का है, ठीक है, क्योंकि फ्यूचर का हो ही नहीं सकता, प्रेजेंट में होगा, पास्ट में होगा या पास्ट परफेक्ट में होगा। When I saw him I stopped my car, ठीक है ना। दोनों में आपको ध्यान में रखना है, जब अगर सबऑर्डिनेट कंजक्शन से अगर कोई क्लॉज कनेक्ट है, अगर वो पास्ट में है तो मेन क्लॉज भी पास्ट में होगा, ठीक है ना। एक ही रूल है, मतलब रूल हमारा क्या है कंडीशनल सेंटेंसेस वाला, कि अगर सबऑर्डिनेट क्लॉज से कोई मतलब क्लॉज कनेक्ट है, अगर वो प्रेजेंट में है तो फिर उसके बाद वाला फ्यूचर में होगा। अगर कोई सबऑर्डिनेट कंजक्शन से स्टार्ट होता है कोई क्लॉज, अगर वो क्लॉज सबऑर्डिनेट क्लॉज जो है ना, अगर वो पास्ट में है तो दूसरा भी पास्ट में होगा, अगर वो पास्ट परफेक्ट में है तो दूसरा भी पास्ट परफेक्ट में ही चेंज होगा, ठीक ना। बस पहला वाला रूल अलग है, जो कि मैंने आपको किसमें बताया था दोस्तों, ये है वाला, ये है हमारा पहला वाला रूल, ये हमारा कंडीशनल सेंटेंसेस के अंतर्गत आते हैं। अगर ये वाला जो है ना प्रेजेंट में है, सबऑर्डिनेट कंजक्शन से स्टार्ट हो रहा है कोई क्लॉज, अगर वो प्रेजेंट में है तो दूसरा फ्यूचर में होगा, ठीक ना। बस ये ध्यान रखना है। और एग्जाम में जो है ना कैसे क्वेश्चंस पूछते हैं, देखिए मैं आपको बताता हूँ। वो क्या करते हैं दोस्तों, जैसे ये वाला कंडीशनल सेंटेंसेस आप आपसे पूछ लिया, अब वो क्या करेंगे ना, ये, ये तो आपको पता है ये मेन क्लॉज है जिसे प्रिंसिपल क्लॉज कहते हैं, तो ये वाला क्या करेगा, वो पहले रख देगा, पहले रख देगा, और उसके बाद जो है ना ये जो हमारा सबऑर्डिनेट जो क्लॉज है इसको बाद में रखेगा यहाँ पर। अब दोस्तों यहाँ पर वो क्या करेगा, यहाँ पर जो है ये रखेगा जब सेंटेंस, तो यहाँ पर विल का यूज होगा। अब कुछ स्टूडेंट सोचेंगे कि यार ये फ्यूचर में है तो फिर इसके बाद वाला जो क्लॉज होगा ये भी फ्यूचर में होगा, ऐसा कुछ रूल हमने पढ़ा है। लेकिन आप बस ये ध्यान रखिएगा कि अगर as soon as, as long as, when, until, unless, whenever, since, if अगर आ जाए तो समझ लीजिए कि वो हमारा क्या है, सबऑर्डिनेट क्लॉज है। तो उसमें अगर प्रेजेंट में है, अगर मान लीजिए ये आपसे बाद में रख, यहाँ पर रख दिया है, अगर ये प्रेजेंट में है तो ये फ्यूचर में होगा, ठीक है ना। ये रूल है जो कि ऑलरेडी पढ़ाया मैंने। देखिए आपको जो है ना ये नहीं देखना है कि इससे वे वे सॉरी वेयर और वेयर एवर से हमें स्थान का पता चल रहा है, सिंस बिकॉज और एज से हमें कारण का पता चल रहा है। बस ये देखना है कि इसका यूज किस तरीके से होता है, क्योंकि क्वेश्चंस आपके एग्जाम में इसको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के तरीके से पूछता है, ठीक है ना। बस ये आप लोग पढ़ लीजिएगा, बाकी मैं सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में बता दूंगा कैसे क्वेश्चंस आते हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चंस कैसे पूछते हैं ये हम देखते हैं, ठीक है। ये सारे उसके टाइप्स है, सारा ध्यान से पढ़ लीजिएगा एक बार। अब उसके बाद देखिए एक होता है कॉन्ट्रास्ट, जिससे मतलब कि वही समझ लीजिए आप विरोध हो, विरोधवाचक शब्द हो गए। अब एक होता है दोस्तों कोरिलेटिव कंजक्शन, जो कंजक्शन जोड़े में प्रयुक्त होते हैं उन्हें कोरिलेटिव कंजक्शन कहते हैं, ठीक है ना। जैसे आयदा और नायदा, नो, बोथ एंड, बोथ के बाद हमेशा एंड यूज होता है, आएंगे आपके एग्जाम में क्वेश्चन। नॉट ओनली के बाद हमेशा बट आल्सो होता है, और दो के बाद येट होता है, और वेदर के बाद और होता है, ठीक है ना। अब आपसे एग्जाम में जो है ना इसको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के तरीके से कैसे बनाते हैं ये मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर है, हाँ देखिए जैसे ये वाला आप देखिए, ये रूल पढ़िए, इससे क्वेश्चंस 2 से 3 क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये देखिए सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट आ गया ना, बात वही है, मैं आपको इसलिए बताता हूँ। देखिए यदि दो सब्जेक्ट को as well as, with, along with, and, not, in addition to, but, besides, except, उसके बाद रेदर देन, अकम्पनी बाय से जोड़ा जाए तो वर्ब का प्रयोग पहले सब्जेक्ट, पहले वाले सब्जेक्ट के अनुसार लगेगा। देख लीजिए सब्जेक्ट वर्ब में आ, आ गया ना सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। अब क्वेश्चन आपसे कैसे पूछेंगे, कुछ स्टूडेंट कहेंगे कि सर, कि सर ये तो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट क्वेश्चन है। नहीं, कंजक्शन अगर आपने पढ़े हैं तो आपको पता चल जाएगा। देखिए यहाँ पर देखिए दो, यहाँ पर आप लोग देखेंगे दो वर्ड्स कह सकते हो या दो नॉन्स कह सकते हो, as well as conjunction connect है, तो हमारा जो हेल्पिंग वर्ब यूज होगा ना ये पहले वाले, पढ़िए तो रूल आपको पता होगा जब भी तो आप बता पाओगे। पहले वाले मतलब सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यूज होता है, इज यूज हुआ है। अब यहाँ पर कुछ स्टूडेंट को लगेगा कि यार ये तो राम भी है और उसके बाद हिज फ्रेंड्स भी है, तो दो दो यहाँ पर सब्जेक्ट है और एक तो दोनों हो गया, तो ये तो प्लूरल हो गया, तो हम आर लगा देते हैं। तो यही तो चेक किया जाता है आपका ग्रामर। अब ही हो गया एंड नोट हिज पेरेंट्स, अब पेरेंट्स उन्हें लगेगा कि यार यहाँ पर तो बहुत सारे लोग हो गए, लेकिन यहाँ पर पता है, जिसको रूल पता है कि पहले वाले सब्जेक्ट अकॉर्डिंग लगेगा, जब भी इस टाइप के अगर वर्ड्स आए और दो नॉन या पर नॉन कनेक्ट हो तो, तो पहले वाले सब्जेक्ट अकॉर्डिंग हम हेल्पिंग वर्ब का यूज करते हैं। अब देख लीजिए एंड नोट से कनेक्ट हो, सारा वर्ड याद कर लीजिएगा। अब यहाँ पर देखिए नोट ओनली बट ऑल्सो का यूज किस तरीके से होता है ये यहाँ पर बताया गया है। मतलब इसका यूज जो है ना हमेशा ध्यान में रखिएगा कि इसका यूज जो है ना नॉन से पहले होता है। जैसे यहाँ पर देखिएगा, है कि नहीं, नॉन से पहले होता है। ये देख लीजिएगा। अब क्वेश्चन कैसे आते हैं ये मैं एक बार आपको शो कर देता हूँ, पढ़ लीजिएगा, ये मैं शो कर रहा हूँ आपको।
इसे रोक कर आप लोग पढ़ लीजिएगा। देखिए ये है हमारा, देख लीजिए। अब इसमें हमारा रूल क्या कहता है, neither Ram nor Shyam has come. अब यहां पर जो हमारा हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब जो हम यूज करेंगे ना, वो जो पास वाला सब्जेक्ट हो, मतलब पास वाले सब्जेक्ट अकॉर्डिंग करेंगे। अब यहाँ पर पास में श्याम है तो इसके अकॉर्डिंग करेंगे। अब कुछ स्टूडेंट को लगेगा कि यार यहाँ पर राम भी और श्याम भी दो सब्जेक्ट, मतलब कि दो नॉन आ रहे हैं, तो ये तो हमारा सब्जेक्ट प्लूरल हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है, पहले वाले के अकॉर्डिंग। तो श्याम हैज कम, ठीक ना। इसी तरीके से यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो फ्रेंड्स है, तो यहाँ पर तो प्लूरल है, तो यहाँ पर हम हैव का यूज करेंगे, पास वाले सब्जेक्ट अकॉर्डिंग यूज होगा, ऐसे अगर आपको कंजक्शन मिले तो, ठीक ना। इसी तरीके से यहाँ पर आप लोग देखिए, अब देखिए ये जो हमारा सेंटेंस है इंटेरोगेटिव है, तो इसमें देख लीजिए पास वाले इसके अकॉर्डिंग लगेगा, ठीक है ना। बाकी के इंपॉर्टेंस रूल्स मैं आपको शो कर देता हूं, इन्हें आप लोग पढ़ लीजिएगा। और एग्जाम में ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो स्टार्टिंग में जब आपको रूल नहीं पता होगा, जब आप पढ़े होंगे तो आपको पता ही नहीं लग पा रहा होगा कि यार यहाँ पर क्या लगेगा, यहाँ पर क्या लगेगा। लेकिन अब आप लोग एक चीज नोटिस करे होंगे, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पढ़ा आपने, कंडीशनल सेंटेंसेस पढ़ा, नॉन फाइनाइट वर्ब पढ़े, कंजक्शन पढ़े, आपको बहुत कुछ समझ में आया कि हाँ इस तरीके से जो है यूज किए जाते हैं।